उत्तर प्रदेश के जनपद बुलंदशहर में खुर्जा तहसील क्षेत्र के गांव हजरतपुर में एक ऐसा परिवार है जो कि अभी तक किसी भी योजना का उसे लाभ नहीं मिला है। प्रधान द्वारा उसका मात्र एक शौचालय बनवाया था, जिस शौचालय में आज परिवार खाना बनाना, बरसात के समय रात भर बैठकर अपनी रात गुजारना इस कार्य को एक परिवार कर रहा है। ये तस्वीर है खुर्जा तहसील क्षेत्र के गाँव हजरतपुर की, जहाँ एक परिवार शौचालय में बैठकर खाना बनाकर खाता है और लगातार हो रहे मानसून के कारण परिवार शौचालय में बैठकर अपनी रात गुजारने को मजबूर है। लेकिन सरकारी मशीनरी और गांव का प्रधान उसे आवास योजना के तहत आवास दिलाने में पूरी तरीके से विफल साबित हो रहे हैं, जबकि अपने गांव की सरकार को चुनने वाला ये परिवार लगातार अपने गांव के प्रधान से अपील कर रहा है, लेकिन बावजूद इसके गांव का हिटलर प्रधान जो ठहरा की प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत आवास दिलाने में पूरी तरीके से विफल साबित हो रहा है। जबकि ये ऐसा परिवार है जो कि आप हमारे स्क्रीन पर देख सकते हैं कि ये परिवार शौचालय में खाना बनाकर खाता है और वहीं लगातार हो रही बारिश के कारण रात भर शौचालय में बैठकर अपनी रात गुजारता है। लेकिन परिवार की ओर ना तो गांव के प्रधान और ना ही सरकारी मशीनरी का कोई ध्यान है। आखिर इस परिवार का ऐसा क्या कसूर है कि इसे प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत आवास नहीं दिया जा रहा है। अब देखना होगा कि आखिर खबर चलने के बाद कब तक इस परिवार को प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत आवास दिया जाएगा और आखिर इस परिवार में पल रही इन तीन मासूम बच्चियों को कब तक शिक्षा मुहैया कराई जाएगी और कब भुखमरी की कगार पर जी रहे इस परिवार को राशन मुहैया होगा। आखिर सरकारी मशीनरी को इस परिवार की ओर ध्यान देना चाहिए, जिससे कि ये परिवार सकुशल अपना जीवन यापन कर सकता है। क्या कहना है पायल पीड़िता का, सुनिए।
क्या नाम है आपका?
पायल।
ये आप जो लेटरिन में अपना गुजर बसर कर रही हैं, क्या कारण है इसका?
मकान नहीं है।
किसके कारण मकान नहीं बन पाया आज तक आप?
प्रधान के कारण।
कितने वर्षों से आप ऐसे रह रहे हैं?
सात साल हो गए।
किसी भी योजना का लाभ आप तक मिला है क्या आपको?
नहीं, अभी तक किसी योजना का लाभ नहीं मिला है।
हम्म।
कैसे
बरसात में कैसे करती हो जब बारिश आ जाती है उसमें फिर खाना पीना?
बरसात में बारिश बंद हो जाती है, उसमें सोते हैं। बारिश आने पे यहाँ बच्चों को लेके यहाँ उसमें खड़े हो जाते हैं।
शौचालय में?
शौचालय में।
अब भी बर्तन रखे हैं, क्यों रख रखे हैं?
इस शौचालय में धर रखे हैं, कुत्ते उत्ते झूठे घर जामे निकाल के ले जामे बच्चे इस वजह से।
अच्छा।
इसका ताला लगा देते हैं, इसी में धर देते हैं, इसी में खाना पीना खा के फिर चले जावें उसमें।
तो सोच के नहीं कहाँ जाती हो फिर?
खेतों में। बारिश वारिश आती है तो फिर इसी में कर लेते हैं। उसको पटियो हाँ पटियों को हटा के कर लेते हैं इसी में, फिर ढक देते हैं इसको।
बच्चों को लेके इसी में। अच्छा। कहीं ना कहीं कोई भी लो- आज तक जितनी योजना है किसी का भी लाभ नहीं मिला।
मतलब को नहीं, किसी का लाभ नहीं है, बस खाली एक ये लैट्रिन बनवाई है, इसके भी दस हज़ार रुपये आए हैं बस।
अच्छा।
ग्राम प्रधान का क्या कहना है इस बारे में योजना?
ग्राम प्रधान कुछ जवाब नहीं देता है, उसने मतलब मना कर रखी है कि नहीं, अभी आएगी जब बनवाएंगे। मतलब मकान आ चुका है हमारा, बनवाया नहीं है प्रधान ने।
अच्छा।
तो खाते में तो बारह हज़ार रुपए थे तो फिर दस हज़ार कैसे दिए आपको क्या?
दस ही दिए हैं सबको, दस दिए हैं। लिखे बारह बारह हज़ार गए पर दस दिए हैं सबको।
दस में कैसे दिए? पैसे दिए थे क्या?
दस पाँच हज़ार दिए थे, पाँच की ईंट मंगाई थी।
क्या नाम है आपका?
भूदई।
भूदेवी जी, ये जो इनका झोंपड़ी में छप्पर में रह रही है, क्या है पूरा? और शौचालय में सामान रख रही हैं?
ये इसमें पानी टपकता है झोंपड़ी में तो जब बारिश वारिश आवे वहाँ बना के खाती है और इसमें फिर सो जाती है आके।
हम्म हम्म।
और सास नहीं नहीं कोई बहुत कही हमने भी पड़ोसी ने भी बहुत कही लेकिन मकान नहीं बनवाया।
मकान नहीं मिला है प्रधान। क्यों?
अब पता ना सर क्यों, कोई पता ना क्यों नहीं बनवाया प्रधान ने मकान।
छोटे छोटे बच्चे हैं, जंगल है बिल्कुल।
हाँ तीन तीन लड़की हैं, कभी खाना खा लेते हैं कभी भूखे भी सो जाते हैं, ऐसी इनकी स्थिति है।
हाँ। हम्म। तो कभी ये सोचा नहीं ग्राम प्रधान ने या ग्रामीणों ने?
किसी ने नहीं सोचा, सात साल है गई।
अच्छा, इसी तरह से रह रहे हैं सात साल से।
हाँ जी हाँ सात साल तो इसी तरह से रह रहे हैं। कभी खा
भाई जहाँ शौच के लिए जाते हैं उसमें इनके बर्तन रखे हैं, खाना बनाते हैं।
हाँ कभी लैटरिन भी चले जाते हैं उसमें, बारिश वारिश कैसे भी जाते होंगे बेचारा अपना कर रहे हैं गुजारा जैसे।
हाँ हाँ।
बहुत परेशानी में है ये औरत, बहुत ज़्यादा। तीन कन्याएँ इस पर और न ज़मीन है न घर है, कुछ नहीं इसके पास, कुछ भी, न कोई सरकारी योजना है।
हाँ।
ताज़ा और रोचक खबरों के लिए यूं ही जुड़े रहें हमारे साथ और हाँ, हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे दिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें।